अस्सलाम एवरीवन, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ अपने घर में अपनी फैमिली के साथ खुश होंगे। आज मैं एक और ज्वेलरी का लेसन लेके आ रही हूँ। ये मैंने इयरिंग बनाए हैं, एक बनाए हैं, एक आपके साथ बनाऊँगी ऐसे, और साथ में मैं इसका नेकलेस भी बनाऊँगी। ठीक है, छोटा छोटा ज्वेलरी, डेलिकेट सी ज्वेलरी। ये गार्नेट बीड है और ये जो मेरे पास मटेरियल है ये गोल्ड फील्ड है। तो इसकी, इसका ये है कि इस ये मैकेनिकली इसमें गोल्ड ऊपर प्लेटेड नहीं होता, एक बारीक सी लेयर जो होती है ना गोल्ड की, वो मैकेनिकली प्रेशर के साथ इसके साथ बाउंड कर दी जाती है, तो ये काफ़ी देर पा होता है, ये तक ख़राब नहीं होता, ये मेटल ही गोल्ड ही कंसीडर होता है। ये थोड़ा सा लिटिल बिट एक्सपेंसिव मटेरियल है, लेकिन ये कि जब जब पहनो अच्छा तो लगता है ना। चले ठीक है, ये मैंने एक नेक बना लिया। इसके लिए मुझे मेरे पास ये गार्नेट के बीड्स हैं, ये तो थोड़े से चिपटी फॉर्म में हैं। इसको अगर आपको सर्कल मिल है कि कोई और बीड है वो भी यूज़ कर सकते हैं। ये टू एम एम का मेरे पास ये एक छोटा सा बीड है गोल्ड का। फिर ये मेरे पास ये जंप रिंग इसको बोलते हैं, इसका फेस ये एक्चुअली देखें, अगर इसको गौर से देखें तो ये एक साइड से थोड़ी सी ऐसे ओपन होती है, इस ये इसको जंप रिंग बोलते हैं। और ये ये इयरिंग वो बनाने के लिए ना, इसके साथ ये उन्होंने हुक सी अटैच की हुई है, तो इसके इसके साथ में बना के आसानी से हम डाल सकते हैं। अगर आप इयरिंग फाइंडिंग डालो ना, उसमें सर्च करो कि इयरिंग के लिए आपने jewellery making earring findings, तो आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, तो आप उसको चूज़ कर सकते हो। और ये इसको हेड पिन बोलते हैं। ये इसका एक चीज़ इधर हेड होता है बना हुआ, इसको हेड पिन बोलते हैं। ये मेरे पास वन एंड हाफ इंच की है, ये टू इंच की है, तो इसका इतना मैटर नहीं है, छोटी बड़ी ले लो। ये सबसे पहले तो मुझे ये इसको मैंने ये करना है, एक बीड मैंने ये डालना। कोशिश करते हैं बीड की जब करो तो अच्छी सी शेप वाला चूज़ करो। ये मैंने एक बीड चूज़ किया और एक साथ में मैंने गोल्ड का बीड डाल लिया और एक ये एक अच्छी शेप के साथ ऐसे ये ये ठीक है। डालने के बाद ये ये कुछ ज्वेलरी टूल होते हैं, ये राउंड सी नोजल के लिए। तो ये आप इनका मकसद ये होता है कि जब आप ऐसे करते हो तो ये जो मेटल की चीज़ है वो ख़राब नहीं होती, इसकी नोज़ ऐसी होती है। करने के बाद जब मैंने इस तरफ करने के बाद वापस दोबारा टर्न किया तो ये देखिए एक छोटी सी आई सी बन गई है। ठीक, अब मुझे इसके अंदर मैंने चेन डाल देनी है। ठीक, चेन डालने के बाद फिर मैंने वापस उसी से पकड़ा, उस, उसी टूल से पकड़ा। पकड़ने के बाद नेक्स्ट टूल से मैंने इसको लेके इनके घुमा देना है। वैसे तो आप वैसे भी आई होती है, आई को खोल के बीड डाल देते हो, लेकिन इससे थोड़ा सा सिक्योर हो जाता है इसको। अगर आप एकदम टर्न करके ऐसे इसको लॉक कर दो तो ये देखें थोड़ा सा सिक्योर हो जाता है वैसे। और बाकी रेस्ट ऑफ जो है मैं एक्स्ट्रा वाली ऐसे कट कर देती हूँ बिल्कुल एंड पे, ठीक। ये होगी। ये मैंने दो पोर्शन बनाए हैं, एक छोटा बनाया है, एक बड़ा बनाया है। उसमें आप तीन भी डाल सकते हो और लंबा भी कर सकते हो, अपनी चॉइस है। लेकिन मेरी बेटी को ज़रा थोड़ा सा छोटी छोटी चीज़ें अच्छी लगती हैं, तो उसके साथ ये है कि एक ये जो चेन है, ये मेरे ख्याल में इसमें ये केबल चेन है, 1.2 mm की केबल चेन है। आप इसमें मैंने one two three four five six seven seven ये जो सर्कल है उसके बाद काटा हुआ है। ये इसका कोई हार्ड फास्ट नहीं है, आपने जितनी लेंथ करनी है उतनी कर ले। मेरे सेवन पे देखती हूँ कितने हैं, मेरे ख्याल में ये हाफ इंच से अगर मैं यहाँ से शुरू करती हूँ, यहाँ से ये देखें, अगर मैं यहाँ से शुरू किया one two three four five six seven, ये हाफ इंच से भी छोटा है, इतना है, इतना। तो अगर आपने थोड़ा सा लंबा करना है तो वो भी कर ले, कोई बात नहीं। One two three four five six seven के बाद मुझे यहाँ से कट करना है, ये यहाँ कट करना है। लेकिन ये ज़रूर कीजिएगा जो एक तरफ किया है दूसरा भी उतना ही रखें, ठीक है ना। एक उसको मेक श्योर कर लें, दोबारा सेवन ही है, मैंने one two three four five six seven, yes ये मेरे पास सेवन है। और दूसरे जो लंबे वाला उसमें मैंने थर्टीन की चेन रखी है। फिर मैंने उसी तरह एक हेड पिन ली, हेड पिन लेने के बाद मैंने एक बीड लिया, उसके साथ मैंने ये गोल्ड का बीड लिया और एक अदर और बीड ले लिया, ठीक। ये दो दो बीड हो गए। अब फिर उसी तरह मैंने इसको ऐसे टर्न करने के बाद इस इसको वापस जब किया तो ये ऐसे राउंड सा हो गया। राउंड होने के बाद मैंने इस चेन को वापस उसमें डाला। ये चेन भी लूज चेन भी मिल जाती है और रेडीमेड फिनिश चेन भी मिलती है। ये मैंने लूज ली है, ये फुट के हिसाब से, मीटर के हिसाब से मिलती हैं चेन्स। अगर आप इनको सर्च करो तो करने के बाद मैंने इस पिन को वापस इस बीड के गिर्द ऐसे घुमा दिया। लेकिन मेक श्योर है कि चेन अंदर ही हो, सॉरी, ऐसे एक दफ़ा करने के बाद इसको मैंने ऐसे थोड़ा सा इसको मैं सीधा कर दूंगी। ये करने के बाद एक्स्ट्रा कट कर दूंगी। बिल्कुल ये कटर ये ऐसे कट हो गया। और ये अब ये वाली जो चेन थी, ये देखें, इसको चेन को मैं इधर डालती हूँ ना, ये तो सेवन पे मैंने कट की थी ना, ये वाली चेन मैंने थर्टीन पे कट की है। देखती हूँ यहाँ से count, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen, thirteen तक मैंने ऐसे ऐसे करने के बाद इसको मैं यहाँ से कट कर देती हूँ। ये ज़रूरी नहीं आपने सेवन और थर्टीन पे ही कट करनी है, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, ठीक है। ये दोनों लेकिन हो दोनों बराबर, जब भी बनाओ हो दोनों बराबर, ठीक। ये दो मेरे ये पोर्शन बन गए। अब है इसको मैंने डालना है जंप रिंग, इसको बोलते हैं जंप रिंग। ये ये देखो इसमें थोड़ा सा कट होता है, ठीक है ना। आपने जंप रिंग को ऐसे करके नहीं खोलना, वो खुल के ज़ाया हो जाती है क्योंकि बंद नहीं प्रॉपर होती। ऐसे पकड़ा, दो चीज़ों से उसको होल्ड किया, करने के बाद इनको इस इस तरह ट्विस्ट करना है। ये वाला टूल मेरा ना वेस्ट हो गया, मैंने न्यू ऑर्डर किया है क्योंकि अब मैं बहुत अरसे के बाद jewellery बना रही हूँ। और ये इसको ऐसे खोल लेना है थोड़ा सा। और ये थ्री एम एम की जंप रिंग है क्योंकि छोटा था, ऐसे खुल जाएगी ये, ऐसे जंप देखिए, ऐसे जंप रिंग खुल जाएगी ये। खोलने के बाद बड़ी बड़ी चीज़ें हों, हार्ड चीज़ें हों तो वो आसान होता है, लेकिन ये थोड़ी सी इसमें डेलिकेसी दिखानी पड़ती है। अच्छा, लेकिन आपने अब देखो यहाँ मैंने ये किया था जंप रिंग की, पहले मैंने छोटे वाला डाला फिर बड़ा डाला। इस दफ़ा मैं पहले बिग डालूंगी ताकि दोनों एक जैसे हों। बहुत बारीक है, बहुत केयरफुली। और ये देखिए ऐसे वो डल गया। और फिर उसके बाद मैंने छोटा डाल, छोटे वाला बनाया, ठीक। ये डलने के बाद अब मेरी ये वाला जो ये मैंने ऐसे डालूंगी। डालने के बाद अब मैं जंप रिंग को बंद कर दूंगी। वापस मैंने उनको दोनों तरफ से टूल, ऐसे टूल से होल्ड करना है, स्ट्रॉन्गली होल्ड करने के बाद इनको वापस मैं ऐसे टर्न करके ले आऊँगी। तो ये देखें जंप रिंग बिल्कुल उसी तरह क्लोज हो गई है, वरना यहाँ गैप रह जाता है। गैप रहने से चेन बहुत बारीक है तो चेन बाहर निकल सकती है। और मोर सिक्योरिटी के लिए इससे मैं थोड़ा सा जंप रिंग को और दबा दूंगी। वैसे नीड नहीं है, बिल्कुल भी इसकी नीड नहीं है दबाने की, लेकिन एहतियात लाज़म होती है। लेकिन इससे ये कट ना कर लीजिएगा आप, ऐसे करने पकड़ने के बाद। ये बहुत छोटा है होल्ड करना, इसको ऐसे इनके दरमियान में करके मैं एक दफ़ा और, यस हो गया, सिक्योर हो गया। और ये मेरा दूसरा, ये देखें बन गया टू इयरिंग। अभी मैं आपको इसके इसमें डाल के दिखाती हूँ। देखिए मैंने बना दी, बंद कर दिया पीछे से, तो ये इयरिंग बन गया। ये दोनों आप एक और भी लगा सकते हो, एक छोटी भी लग सकती है, ये आप पे है। मुझे इतना ही बनाना था क्योंकि मेरी बच्ची को बहुत ज़्यादा बड़ी हैवी हैवी चीज़ें पसंद नहीं आती, ठीक है ना। ये तो हो गए इयरिंग। अब मैं इसके साथ नेकलेस बनाती हूँ। जी हम अब इस अब इसके साथ मैचिंग नेकलेस बनाते हैं। ये देखो इस तरह की ना एक पिन मिलती है, इसको आई पिन बोलते हैं हम, पता नहीं कोई डार्क कलर की चीज़ हो ना इसके लिए। ये देखें, ये नज़र आ रही है, ये आई पिन एक साइड पे बनी हुई है। ये दो इंच आई बनी हुई है ना, ये दो इंच लंबी आई होगी। हम इसको भी यूज़ कर सकते हैं, वरना हम वायर से भी लंबी, अगर आपके पास वायर हो उसके साथ भी ये बना सकते हैं। मैं देखती हूँ, ट्राई करती हूँ, अगर इससे बनता है तो इससे, वरना फिर हम वायर यूज़ करेंगे। ये मैंने एक बीड एक लिया ऐसे, दो हो गए, और कोशिश ये करनी है जिनकी शेप बिल्कुल इक्वल इक्वल हो, या जो मिडल से समटाइम ये बीड के जो होल होते हैं ना, ये भी राइट प्लेस पे नहीं होते। जब आप थोड़ा सा डेलिकेट सी चीज़ बना रहे हो तो ट्राई करें कि बीड इक्वल मिडल से जो लाइन वाले हों वो लें। ये देखें बराबर आ रहे हैं, तीन तीन मैंने डाले, फिर फोर, मेरे ख्याल में फाइव ठीक रहेगा, फाइव के साथ ये ठीक रहेगा। बहुत चौड़ा भी उसको नहीं चाहिए। फाइव के गिर्द चेन बना के ना, इसके गिर्द चेन, हाँ फाइव ठीक रहेगा। अगर तो आपने इसी तरह पूरी चेन बनानी है नेक के इर्द गिर्द इस तरह की आप ले लो, या सर्कल में जैसे भी, तो वो तो आसानी से एक वायर लेके उसके अंदर डाल के तो एंड पे उसके वो हम नेकलेस बना लें। लेकिन मैंने बताया ना, बच्ची मेरी को ज़रा थोड़ी सी डेलिकेट चीज़ें अच्छी लगती हैं, तो उसके लिए मैं इतना ही छोड़ रही हूँ। उसके लिए इतना बनाने के बाद अब मैंने इधर से भी आई बना लेनी है। एक साइड से तो इसकी आई बनी हुई थी, ये ये देखें, इधर करने के बाद मैंने जब इसको ऐसे करके ऐसे। इस इधर से मैं, मेरे पास मौका है तो मैं क्यों ना सिक्योर करूँ, मैं सिक्योर कर लेती हूँ इसको। मैंने इसमें चेन डालने के बाद इसको, ये मेरे पास एक्स्ट्रा जब है तो मैं इसको सिक्योर कर लेती हूँ। डालने के बाद मैंने इसको इसको पकड़ा और इसको मैं इसके इर्द गिर्द ये कर लिया। यहाँ से ये थोड़ा सा सिक्योर हो गया। दूसरी साइड भी वो हम्म, मैंने कट कर ली ये। अब मुझे देखना है कि मुझे इसकी चेन कितनी रखनी है। सेवनटीन इंच उसने बोला है, क्योंकि ये नेकलेस सेवनटीन मैं बनाऊंगी और या सिक्सटीन बनाती हूँ, एक हाफ इंच का मैं इसको करती हूँ। ये देखिए, यहाँ से मैं मिडल से यहाँ तक एट इंच काट लेती हूँ। यहाँ मिडल से मैं लेके, मिडल से लेके यहाँ तक आठ इंच तक, ये ये यहाँ यहाँ से मैं ये कट कर लेती हूँ। दूसरी साइड भी यहाँ यहाँ मैंने इसको ऐसे कट कर देना। ओके, अब मैंने दूसरी साइड में डाल के उसके इक्वल ही कट कर लेनी है। ये तो आई थी, इसको आई को थोड़ा सा मैं ओपन किया। ओपन करने के बाद मैंने इसके करने के बाद चेन को, इसको आई को वापस ऐसे मैंने बंद करके बीट, यस, इसको आई को ऐसे अच्छी तरह बंद कर दिया। ठीक, ये होने के बाद अब मैं इनको इक्वल रख के, ऐसे इक्वल रख के इन दोनों को ऐसे काट लेती हूँ। यहाँ कट होना है, यहाँ ये कट हो जाएगा। ठीक, ये चेन हो गई। अब बस को हमने लगाने हैं इसका लॉबस्टर, और ये देखिए इसको बंद करने के लिए ये ऐसे ये खुल रहा है, ठीक है ना। और साथ में मैं, मुझे जंप रिंग भी चाहिए। ये थ्री एम एम की जंप रिंग है, इसके लिए मुझे लगता है ये थ्री, मैं थोड़ी सी बड़े साइज़ की जंप रिंग ढूंढती हूँ ताकि वो इजीली उसको, हाँ। और ये फोर एम एम की मेरे पास जंप रिंग है, ये थ्री से थोड़ी सी छोटी है, तो मैं ये यूज़ करना ज़्यादा पसंद करूँगी। इसको मैंने, इस जंप रिंग को मैंने निकाला, निकालने के बाद इसमें से एक पिक की, ये देखिए थोड़ी सी इसका मुंह खुला होता है, लेकिन आपने इसको इस तरह पकड़ के इस तरह और ऐसे खोलना है। खोलने के बाद मैं इसकी एक साइड चेन की मैं इस जंप रिंग में ऐसे डाल देती हूँ और साथ में मैं एक थोड़ा सा, चलो आ, एक थोड़ी सी एक इंच की चेन एक्स्ट्रा डाल देती हूँ, ताकि अगर बच्ची इतनी उसने लंबा पहनना है तो वो एक इंच लंबा भी कर लेती है। तकरीबन ये एक इंच ही होगा। एक इंच का मैं एक और पीस उसके अंदर डाल रही हूँ। ये देखिए ये दो चेन हो गई। अब इसको वापस मुझे अच्छा सा इसको बंद कर देना पकड़ के। ये देखिए बिल्कुल टाइट बंद हो गया, ठीक, ये बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा। ये मेरी होगी चेन एक्स्ट्रा। अब इस चेन पे मुझे एक और जंप रिंग लगानी है, ताकि अगर उसको बड़ा पहनना है तो बड़ा करके पहन ले, छोटा पहनना है तो छोटा करके पहन ले। इसको मैंने पकड़ के, ये तो हाथ से भी ऐसे खुल जाती होती है, ऐसे खोल ली। खोलने के बाद मैंने एंड पे एक डाल दी। डालने के बाद इसको अच्छा सा यस that's fine. अब मुझे इस साइड पे, इस साइड पे मैं ये पहले थ्री एम एम लगाती हूँ। ये इस साइड पे मैं थ्री एम एम की लगाने लगी हूँ। ज़रूरी नहीं है, फोर भी लगा सकते हो, चलो फोर ही लगा लेते हैं, आ, क्योंकि इस, इसने बार बार यूज़ नहीं होना, इसने तो बस उसको होल्ड करके रखना है। मैंने ये किया और अब मैं ये डालने करने लगी हूँ। ये जंप रिंग बस चीज़ों को ज्वाइन कर जोड़ने के काम आती है। ये करने के बाद मैंने इसको दोबारा होल्ड करने के बाद इसको वापस ले आना है। यस, ये देखिए इसने वापस ये बंद हो गई। और इसको थोड़ा सा और, ये, ये बिल्कुल बंद हो गई, ठीक है। और ये मेरी देखें नेक चेन बन गई। इसको उसको ऐसी ही चाहिए थी। अगर तो मैं कह रही हूँ मैं अपने लिए बनाती तो मैं प्रेफर ये करती, ये इसको इस तरह मैंने बंद कर दिया और ये ये एक एक्स्ट्रा है। अगर उसको बड़ा पहनना है तो वो बड़ा पहन लेगी। अगर मैं उसको इसी डिज़ाइन की चाहिए थी, अगर मैं होती तो मैं ये सारी भी इस तरह भी बना सकती थी। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप ये अगर खुद के लिए बना रहे हो या आपकी सेज में हो, अगर किसी को गिफ्ट करना है और उसकी पसंद क्या है, आप उस हिसाब से ये चेंज कर सकते हो, ठीक है। अभी तो मैं इसको भी आपको ये स्टैंड पे लगा के दिखाती हूँ।
ये देखिए, ये मिडल में और ये उसको इसी तरह का हल्का सा नेकलेस सेट चाहिए था जो कि मैंने उसके लिए बनाया, क्योंकि यहाँ समर में ज़रा थोड़ा थोड़ा बच्चियों को अच्छा लगता है कि समटाइम किसी ड्रेस के साथ पहने हुए, ठीक है। उम्मीद करती हूँ आपको ये लाइक हुआ होगा। ये तो मैंने अपनी बच्ची की पसंद से बनाया है, आप अपनी पसंद का भी इसको चेंज कर सकते हो। मेरा समझाने का मकसद सिर्फ आपको टूल का इस्तेमाल और छोटी छोटी चीज़ों से इंट्रोड्यूस करवाना था। तो मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ। दुआ में याद रखें और अब इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।